अगर दोस्तों आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज कर रहे हो तो आपको अपना फ़ोन एक बार ज़रूर से चेक कर लेना चाहिए, कहीं आपका phone hack तो नहीं है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आज के टाइम में बहुत सारे phone hack हो रहे हैं और अगर दोस्तों आपका phone hack हो गया तो आपका गूगल पे के पासवर्ड, फ़ोन पे के पासवर्ड, इवन दोस्तों आपकी जो भी बैंक डिटेल्स हैं वो सारा कुछ हैकर अपने पास रख लेंगे, सारा कंट्रोल कर लेंगे। इससे दोस्तों आपका बैंक अकाउंट कभी भी खाली हो सकता है। दोस्तों इन सारी प्रॉब्लम से बचने के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन को एक बार ज़रूर से चेक करना चाहिए। तो किस तरीके से दोस्तों आप अपने फ़ोन को चेक कर सकते हो या फिर दोस्तों किस तरीके से आप अपने फ़ोन को hack होने से बचा सकते हो, वो सब कुछ मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को बिना स्किप करके पूरा देखो, आपकी फ्यूचर में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और आप अपने साथ फ्रॉड होने से बच सकते हो। दोस्तों सबसे पहले आप अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करोगे। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा गूगल। आपके फ़ोन में हो सकता है ऊपर नीचे हो तो आपको गूगल वाली सेटिंग पे ही क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कई सारी सेटिंग्स शो होंगी। तो आपको यहाँ पे नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग फॉर गूगल ऐप्स, ठीक है, कुछ इस तरीके से होगा। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे फिर से कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्टेड ऐप्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपके फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे, लाइक कुछ इस तरीके से। मेरे फ़ोन में यहाँ पे देख पा रहे होंगे 18 टोटल ऐप्स एंड सर्विस, ठीक है। आपके फ़ोन में यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन हो सकते हैं या फिर कम भी हो सकते हैं। मेरे फ़ोन में यहाँ पे 18 एप्लीकेशन शो हो रहे हैं। तो यहाँ पे मैं नीचे की तरफ स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे मुझे पता है कौन सा एप्लीकेशन मैंने इंस्टॉल किया हुआ है और किस तरीके से इसका क्या काम है, ठीक है। तो आपके फ़ोन में यहाँ पे बहुत सारे एप्लीकेशन शो होंगे कुछ इसी तरीके से। तो अगर दोस्तों आपको लगता है यहाँ पे कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो आपने कभी इंस्टॉल ही नहीं किया है और वो एप्लीकेशन गलती से इंस्टॉल हो गया है, ठीक है, तो यहाँ पे कोई भी अगर आपको ऐसा एप्लीकेशन दिखता है तो उसको आपको तुरंत से रिमूव करना, हटा देना है, डिलीट कर देना है। क्योंकि दोस्तों वो हो सकता है हैकर का एप्लीकेशन हो, जिससे दोस्तों आपके जो फ़ोन का कंट्रोल है उसी के पास हो जाएगा और आपकी जो भी डेटा है उसके साथ शेयर होती रहेगी, इवन आपकी जो डेटा है ट्रांसफ़र होती रहेगी। तो मान लो दोस्तों ये वो एप्लीकेशन है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में प्रोसेसिंग लेगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा delete all connection you have with, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से इस पर क्लिक करना है और यहाँ से कंफर्म कर देना है, ठीक है। कंफर्म करने के बाद दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है आपके गूगल अकाउंट से रिमूव हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों आपका गूगल अकाउंट हर जगह लगा हुआ होगा, लाइक आपके बैंक में भी लगा होगा और इवन दोस्तों आप जो फ़ोन पे गूगल पे यूज़ कर रहे हो उन पे भी लगा हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा एप्लीकेशन दिखता है तो तुरंत आपको उसको हटा देना है, ठीक है। दोस्तों अब बात करते हैं अपने सेकंड सेटिंग। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है और ये सेटिंग आपको अपने फ़ोन में ज़रूर से ऑन करनी है, ठीक है। तो यहाँ से क्या करते हैं, हम बैक आ जाते हैं, कुछ इस तरीके से बैक आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपके जो फ़ोन की सेटिंग वाला ऑप्शन है, आई I mean mean, जो पेज है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है मैं आपको बता दूं। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। आपके फ़ोन में यहाँ पे सिक्योरिटी के नाम से हो सकता है या फिर कुछ सेम हो सकता है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, तो हो सकता है आपका फ़ोन अलग है तो कुछ इस तरीके से मिल जाएगा। बाकी का दोस्तों आप सर्च करके सिक्योरिटी वाली सेटिंग को ओपन करोगे। तो मैंने यहाँ पे सिक्योरिटी वाली सेटिंग को ओपन कर लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे आपको यहाँ पे गूगल प्ले, प्ले प्रोटेक्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके फ़ोन में क्या होगा, कुछ इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलेगा, नो हार्मफुल ऐप्स फाउंड, ठीक है, कुछ इस तरीके से। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में यहाँ पे कोई भी हार्मफुल ऐप शो होता है तो उसको तुरंत से ही डिलीट कर देना है। जैसे कि आप देख पा रहे होगे मेरे फ़ोन में कोई भी ऐसा एप्लीकेशन नहीं है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन में ये दो सेटिंग दिखेंगी, जैसा कि आप देख पा रहे होगे। तो यहाँ पे दोस्तों इन दोनों सेटिंग को आपको ऑन कर देना है अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग ऑफ है, ठीक है। इन दोनों सेटिंग को ऑन करने से दोस्तों आपका फ़ोन है हंड्रेड परसेंट सिक्योर हो जाएगा। इससे दोस्तों होगा क्या, प्ले स्टोर से भी कोई भी ऐसा एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल नहीं होगा जो कि फ्रॉड है, ठीक है। और दोस्तों थर्ड पार्टी एप्लीकेशन बहुत सारी वेबसाइट रहती है, उनसे दोस्तों आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल होते हैं। ये दोस्तों आपने भी कई बार नोटिस किया होगा। तो ये फ़ोन की सेटिंग आप ऑन कर दोगे। तो दोस्तों इन सारी सेटिंग को ऑन करने के बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन को हैक होने से बचा सकते हो। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करना। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।